नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से एनएचएम द्वारा वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई हैं। recruitment वेबसाइट पे आ चुका है। सभी तरीके की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई हैं। आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, staff nurses, lab technician, pharmacist, ANM, ward boy, ward आया, डायलिसिस टेक्नीशियन, सफाई कर्मी, ये सभी तरीके के पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं। आठवीं कक्षा भी अगर आप लोग यहाँ पे पास हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन करेंगे। मात्र एक छोटा सा इंटरव्यू आप सभी लोग का यहाँ पे लिया जाएगा और इंटरव्यू के माध्यम से आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई हैं, आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी, जिला बलरामपुर, रामानुजगंज, छत्तीसगढ़ शासन द्वारा सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है। और देख सकते हैं संविदा के आधार पे ये वैकेंसी यहाँ पे रिलीज़ की गई हैं और भर्ती का विज्ञापन का जो प्रारूप है आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दिया गया है। किस तरीके से अप्लाई करेंगे, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी, पोस्ट वाइज कितनी क्या वैकेंसी यहाँ पे शामिल की गई हैं, एज क्राइटेरिया, क्वालिफिकेशन और सैलरी पैकेज के बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलने वाली है और अप्लाई किस तरीके से करना है, सारे इंस्ट्रक्शंस निर्देश मैं आपको यहाँ पे रीड करके बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है, लाइक जरूर करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को लाइक जरूर करना। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सब लोग पूछ सकते हैं। स्वास्थ्य विभाग की आगे आने वाली हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे भी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आगे और भी वैकेंसीज की जानकारी आपको मिलती रहेंगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप क्लिक कर लें और स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते अपने अपडेट को और बढ़ जाते अपनी वैकेंसी टेबल की ओर। तो दोस्तों देखिए, पहली जो पोस्ट यहाँ पे जो शामिल की गई है रेडियोग्राफर की है, एक पद यहाँ पे निकाला गया है। इसके बाद दोस्तों देखिए फार्मासिस्ट की भी वैकेंसी है, एक पद है। और इसके बाद STAFF NURSE के कुल मिला के चार पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं। आप लोग कैटेगरी वाइज यहाँ पे देख लें कितनी क्या पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई हैं। और अगली जो पोस्ट है LAB TECHNICIAN की यहाँ पे रहेगी, एक पद है यहाँ पे। इसके साथ साथ ANM की वैकेंसी भी है, दस पद यहाँ पे निकाले गए हैं। वार्ड बॉय और वार्ड बॉय, तो दोस्तों देखिए वार्ड बॉय के लिए यहाँ पे दस पद हैं और वार्ड आया के लिए बारह पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं। और डायलिसिस टेक्नीशियन की यहाँ पे वैकेंसी है, एक पद है। सफाई कर्मी महिला के लिए एक पद है और सफाई कर्मी पुरुष के लिए यहाँ पे एक पद निकाला गया है। कुल मिलाकर बयालीस पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई हैं और सभी कैटेगरीज में ये वैकेंसीज को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पे किया गया है। आप लोग यहाँ पे देख लें आपकी कौन सी कैटेगरी है और कौन सी पोस्ट के लिए आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं। आप दोस्तों बात कर लेते हैं योग्यता के तौर पे क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे क्या क्या चाहिए।
दोस्तों देखिए यहाँ पे आपको बताया जा रहा है रेडियोग्राफर की पोस्ट के लिए बीस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पर तनख्वाह दी जाएगी। ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स में, और रेडियोग्राफी का कोर्स भी आपको यहाँ पर चाहिए और छत्तीसगढ़ राज्य का पैरामेडिकल काउंसिल का आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी मांगा जा रहा है। इसके साथ साथ फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ बेसिस पर तनख्वाह दी जाएगी। डिग्री और डिप्लोमा कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करें जो कि फार्मेसी में होना आपका यहाँ पर जरूरी है और छत्तीसगढ़ राज्य का फार्मेसी रजिस्ट्रेशन काउंसिल भी होना आपको यहाँ पे जरूरी है। STAFF NURSE की पोस्ट के लिए सो सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ बेसिस पर तनख्वाह दी जाएगी। इसमें बीएससी नर्सिंग और जीएनएम वाले सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे और छत्तीसगढ़ राज्य का नर्सिंग काउंसिल का आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी चाहिए है। इसके बाद दोस्तों लैब टेक्नीशियन की पोस्ट है, चौदह हज़ार रुपये वेतन आपको यहाँ पर दिया जाएगा और बीएमएलटी का कोर्स है, यहाँ पे देखिए डीएमएलटी का कोर्स है तो बिल्कुल अप्लाई करें और छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल का आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी चाहिए है। ANM की पोस्ट है यहाँ पे बारह हज़ार रुपये तनख्वाह दी जाएगी। ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है और ANM का जो सर्टिफिकेट रहता है, जो कोर्स यहाँ पे रहता है वो पास हो और यहाँ पे देखिए लाइव रजिस्ट्रेशन भी आपको यहाँ पे चाहिए छत्तीसगढ़ नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल के अंतर्गत। अगली जो पोस्ट है वार्ड आया की यहाँ पे रहेगी, वार्ड बॉय के लिए रहेगी। इन दोनों में देखिए सेम सैलरी पैकेज है, आठ हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ बेसिस पर तनख्वाह दी जाएगी और आठवीं कक्षा पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है। इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की आपको यहाँ पर जरूरत नहीं है। एट्थ क्लास अगर आप लोग यहाँ पे पास हैं, आठवीं कक्षा पास हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अगली पोस्ट के लिए। डायलिसिस टेक्नीशियन की अगली पोस्ट है, अठारह हज़ार रुपये तनख्वाह दी जाएगी। बारहवीं कक्षा पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है और डिप्लोमा मांगा जा रहा है दो साल का डायलिसिस टेक्नीशियन का और छत्तीसगढ़ राज्य का पैरामेडिकल काउंसिल का आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होना भी जरूरी है। अगली जो पोस्ट है दोस्तों देखिए सफाई कर्मी के लिए यहाँ पर रहेंगी, मेल और फीमेल के लिए है और आठ हज़ार आठ सौ रुपये आपको पर मंथ बेसिस पर तनख्वाह दी जाएंगी। इसमें आपको आठवीं कक्षा पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है। एट्थ क्लास अगर आप लोग यहाँ पे पास हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे इंटरव्यू में शामिल हो जाएं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है और लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी और इंटरव्यू की जानकारी भी मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ। तो सबसे नीचे की तरफ देखिए आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट दिया जा रहा है। ये एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिल करेंगे, आपकी बेसिक डिटेल है और इसमें आपका नाम, आपके पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपके कम्युनिकेशन की जानकारी और एड्रेस की पूरी इन्फॉर्मेशन देनी है। इसके बाद क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस रखते हैं तो ये जानकारी भी आप लोग यहाँ पे प्रोवाइड करा सकते हैं। और आपको देखिए डिमांड ड्राफ्ट भी बनवाना होगा, फीस का पेमेंट आपको यहाँ पे करना है, इसकी जानकारी ऊपर आपको यहाँ पे दे दी गई है। दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सभी वर्ग पुरुष हो या फिर देखिए महिला हो, आपको देखिए सौ रुपये का राष्ट्रीयकृत नेशनल बैंक से, नेशनलाइज बैंक से आपको यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है, जो कि देखिए मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बलरामपुर के नाम से यहाँ पे दे होगा। और ये जानकारी आपको मैंने यहाँ पे प्रोवाइड करा दी है। और दोस्तों देखिए आपको यहाँ पे इंटरव्यू में शामिल हो जाना है।
इंटरव्यू में शामिल होने के लिए सबसे पहला इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पर दिया जा रहा है, आवेदन पत्र हेतु पंजीयन निर्धारित वॉक इन इंटरव्यू जो है आपका 9 बजे से 12 बजे के बीच यहाँ पर रहेगा। कहाँ पर जाना होगा? कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जो है स्वास्थ्य बलरामपुर रामानुजगंज छत्तीसगढ़ में आपका यहाँ पे इंटरव्यू लिया जाएगा। और इसके बाद दोस्तों देखिए 2 बजे से जो है आपका यहाँ पे लिखा हुआ है आवेदन दोपहर 2 बजे तक जमा करना आपका यहाँ पे आवश्यक होगा। तो 2 बजे तक आप लोग अपना यहाँ पे आवेदन जमा कर देंगे, जो भी आपको फॉर्मेट नीचे की तरफ दिया जा रहा है। एज का क्राइटेरिया देख लें, 18 वर्ष से बासठ साल के सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और वार्ड बॉय और वार्ड आया की पोस्ट के लिए 18 वर्ष से 40 वर्ष उम्र आपको यहाँ पे रखी गई है। तो ये एज तक के सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि आप सभी लोगों को यहाँ पे बताया जा रहा है कि एक वर्ष के लिए आपको शुरुआत में नियुक्ति आपको यहाँ पे दी जाएगी। संविदा के आधार पे आप लोग अपने यहाँ पे नियुक्ति लेंगे। कुल मिला के बयालीस पद यहाँ पे निकाले गए हैं और लिखा हुआ है जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे इंटरेस्टेड हैं, इच्छुक हैं, आप सभी लोग को देखिए संविदा नियुक्ति हेतु नीचे दिए गए प्रपत्र अनुसार आपका नाम, आपका आयु पत्र, व्यवहार का पता, शैक्षणिक योग्यता दर्शाते हुए आप लोगों को सारे प्रमाण पत्रों की फोटोकॉपी आपको यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र के साथ संकलन करना है। तो जो भी आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म है आप लोग फोटोकॉपी का सेट भी प्रोवाइड कराएंगे और जो भी आपका यहाँ पर डॉक्यूमेंट है आपको फोटोकॉपी का सेट आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराना होगा। साथ ही साथ पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो भी है आपका आप लोग यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे देंगे। लिखा हुआ है निर्धारित तिथि 22 फरवरी 2021 दिन सोमवार को सुबह 9 बजे से 12 बजे तक आप लोग कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी बलरामपुर में समस्त पदों के पंजीयन हेतु उपस्थित होंगे। तो डेट आपको यहाँ पे बता दी गई है, टाइमिंग्स भी आपको यहाँ पे बता दी गए हैं और प्लेस भी आपको यहाँ पे बता दी गई है। आपको सारे डॉक्यूमेंट, आपको एप्लीकेशन फॉर्म ये सारे लेकर आपको यहाँ पे पहुँच जाना है। और लिखा हुआ है दोपहर दो बजे के बाद आपका आवेदन फॉर्म स्वीकार यहाँ पे नहीं किया जाएगा और आवेदन पत्र के ऊपर आपको आपका नाम, आपकी कैटेगरी ये लिखना आपको यहाँ पर ज़रूरी है। और अपूर्ण जो भी है आपका एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट हो, इनकम्प्लीट आपका एप्लीकेशन फॉर्म ना हो और आपको समय रहते आवेदन पत्र को स्वीकार यहाँ पे करवा देना है। तो पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की है। उम्मीद करता हूँ अपडेट आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा और इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पे मिल गई होगी। लाइक करें इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग पूछ सकते हैं। और छत्तीसगढ़ राज्य की स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे भी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें और स्वास्थ्य विभाग की आगे आने वाली हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहते मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.